अब की बार तो बीजेपी को हरियाणा से साफ करेंगे जनता।
एक तरफा मेजोरिटी आएगी। वो कास्टिज्म करके बना दिया उसको, उसको पता है कुछ नहीं है, वही लुटिया डबोएगा बीजेपी, नायब सिंह सैनी है।
हाँ, सारे का लग रहा है बुलडोजर चला कर लग रहा है गरीबों के मकान डालने। ये जात पात का वो जहर बो रहे हैं, सब कुछ नहीं है। बीजेपी ने तो सत्यानाश कर दिया देश का।
डबल इंजन की सरकार है, आप लोग ऊपर लेकर
अरे डबल इंजन ने छोड़ दू तो तीन इंजन जोड़ ले जब भी कुछ नहीं, कुछ नहीं।
कुछ नहीं,
पहलवान पीट दिए, सरपंच पीट दिए, आंगनबाड़ी पीट दी, पीटीआई पीट दिए, कोई एक महकमा गिनवा दो जो ना पिट्या हो, हम वोट देंगे उसको पिटे हुए ना। हाँ मेरे को हमारे पिटेंगे, हम ही वोट देंगे।
रनौत खालिस्तानी है, वो है बदमाश है, वो बकवास के।
गारंटी समेत का हरियाणा का जो होगा ना सरकार को बदलेगा जरूर, पक्की गारंटी समेत।
नमस्कार, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. मैं इसमें हरियाणा में हूं और आप, आप हमारे पीछे देख सकते हैं एक द्वार बना हुआ है जिसमें साफ-साफ लिखा है इस गांव का नाम, जो ग्राम पंचायत डाहर है, वो आपका स्वागत करता है। मैं हरियाणा में हूं और हरियाणा में चुनाव है और मैं हरियाणा में लगातार भ्रमण कर रहा हूं कि इस बार जो हरियाणा में विधानसभा चुनाव है, हरियाणा में इस बार किसकी सरकार बनेगी। जाते जाते यहाँ पे कुछ ताऊ बैठे हैं, मैं इनसे जानने की कोशिश करूंगा कि हरियाणा में जो चुनाव है उसको ये लोग कैसे देखते हैं, इस बार हरियाणा में किसकी सरकार बनेगी, मैं इन्हीं से जानने की कोशिश करूंगा। क्या कहेंगे ताऊ, इस बार हरियाणा में किसकी सरकार बना रहे हैं आप लोग?
हम CONGRESS की सरकार बना रहे हैं।
CONGRESS की सरकार बना रहे हैं?
हाँ।
लेकिन हल्ला तो है कि इस बार बीजेपी तीसरी बार सरकार बना रही है।
बीजेपी सरकार अभी तीसरी बार नहीं बनाएगी। यहाँ बहुत मुद्दे हैं, बच्चों के मुद्दे हैं, बेरोजगारी का मुद्दा है, कोई काफ़ी मुद्दे हैं जी हर गांव में।
आपको क्या परेशानियां हैं?
हमें हर चीज़, हम रास्ते की परेशानी, रास्ते खराब हो रहे हमारे।
रास्ते तो एक नंबर के हैं।
नहीं, एक नंबर के क्यों हैं? हमारे जो खेतों के रास्ते में भी बेकार हो रहे हैं।
आप लोग बीजेपी से नाराज क्यों हैं?
जो बीजेपी से नाराज है, यहाँ बहुत भारी समस्या खड़ी है। हमें किस, हम किसान हैं, किसानों के को परेशान कर रही है।
तो किसानों को लेकर तो तमाम बीजेपी काम की, जो तीन काले कानून आ रहे थे बीजेपी ने वापस ले लिया उसको।
हाँ, कहाँ ले लिया सारे, जो काम नहीं किया ना, झूठा है एक नंबर का।
झूठा है?
हाँ, झूठा है।
और ये जो पानीपत ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र है, यहाँ से आप लोग किसको जिता रहे हैं?
हम सचिन कुंडू CONGRESS को दे रहे हैं, उड्डे के आप पैर मजबूत कर रहे हैं हम।
सचिन कुंडू जी को?
हाँ।
चलिए, तो ये ताऊ जी थे, कह रहे हैं कि पानीपत विधानसभा जो है ग्रामीण, यहाँ पे सचिन कुंडू जी को जिताकर असेंबली में भेजेंगे। और ये साफ साफ कह रहे हैं कि तमाम मुद्दे हैं और हरियाणा में इस बार CONGRESS की सरकार बनेगी। और एक ताऊ जी हैं, मैं क्या कहेंगे, क्या इस बार का मुद्दा है? लोग कह रहे हैं कि हरियाणा में बीजेपी की तीसरी बार सरकार बन रही है।
जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अब की बार तो बीजेपी को हरियाणा से साफ करेंगे जनता। बिल,
क्यों साफ करेंगे, क्या मुद्दा है आप लोगों का?
बिल्कुल कई मुद्दे हैं। किसान विरोधी सरकार है बीजेपी, जबकि किसान हर जाति से आती है, जाति को पाड़ना चाहती है हरियाणा से। ये हर जाति यहाँ होने नहीं देगी, इनकी नहीं चलेगी बीजेपी वाले की यहाँ।
लेकिन किसानों को लेकर किसान को एक मुद्दा है, लेकिन राष्ट्र का मुद्दा उससे बड़ा है। बीजेपी सरकार राष्ट्र को आगे बढ़ा रही है।
क्या राष्ट्र, कहाँ बढ़ा राष्ट्र? अब तक तो घटता चल रहा। चीन चाहे चीन धमकाए, बांग्लादेश चाहे बांग्लादेश धमकाए, भूटान से दोस्ती खत्म, नेपाल से दोस्ती खत्म, कहाँ तक इन्हें हमारा साथ दिया बीजेपी ने विदेशी मुद्दों पर।
AMERICA जैसे देश जो है वो MODI जी के सामने सर झुका रहे हैं। आप कह रहे हैं कि चीन पाकिस्तान की बात।
वो अल्लाह करने से कोई सर नहीं झुकाता, वो अल्लाह करने से नहीं। ये तो इंदिरा से भी झुकाते थे सभी देश ऐसे।
चलिए, मैं आपसे एक सवाल लूंगा कि अगर CONGRESS सरकार बनाती है हरियाणा में तो मुख्यमंत्री के तौर पर आप लोग किसको देखते हैं?
मुख्यमंत्री उस चुनेंगे राहुल जी।
राहुल जी चुनेंगे?
जी बिल्कुल, राहुल जी चुनेंगे, हम CONGRESS के साथ है। मुख्यमंत्री चुनेंगे जिसको उसका मन करेगा। कर, हुड्डा भी जीतेगा तो हुड्डा सीएम, अगर उसके उसके एमएलए जिसको चाहेंगे वो बनाएंगे, उसी को आगे हम चलेंगे पीछे।
चलिए, CONGRESS की सरकार आप लोग बनाएंगे, उसके बाद से सीएम पद कौन लेगा।
बिल्कुल बनाएंगे।
चलिए, यहाँ पे कुछ और लोग बैठे हैं, क्या कहेंगे जिस तरह से चुनाव की जो सरगर्मियां हैं वो तेज हैं, चौकी चौराहे पर से आवाज आ रही है, इस बार CONGRESS बीजेपी में बहुत कांटे का मुकाबला देखने को मिल रहा है।
कोई कांटे का मुकाबला नहीं है, नहीं नहीं, CONGRESS की बीजेपी की बीस सीट से कम रहेंगी।
कोई कांटे का मुकाबला नहीं है बीस सीट से,
हाँ, CONGRESS की साठ सीट आएंगी, एक तरफा मेजोरिटी आएगी।
लेकिन कहाँ बीजेपी ने तो बहुत बड़े बड़े काम किए हैं, आयुष्मान भारत, आप लोग बुजुर्ग हैं, अगर आप लोग का
पब्लिक बहुत नाराज है, अग्निवीर योजना से नाराज है, पहलवानों के साथ कैसे उन्होंने की, किसानों के कैसे किया, बहुत मुद्दे जो पब्लिक सारी कटी बैठी है।
brijbhushan
दस साल कुछ भी नहीं किया इन्होंने, ना आपस में लड़ाए हैं।
कुछ भी नहीं किया, डबल इंजन की सरकार चल रही थी और तमाम ऐसे काम किए हैं।
डबल इंजन, दोनों इंजन धुमा देंगे।
दोनों इंजन घुमा देंगे, डबल भी वो भी।
किधर घुमाएंगे?
हुड्डा साहब को।
हुड्डा साहब की ओर घुमाएंगे?
हाँ, हुड्डा साहब वही काम कर सकता हरियाणा में। अरे
तो डबल इंजन की जो सरकार चल रही है आप हुड्डा साहब की तरफ घुमाएंगे?
हाँ, एक नंबर वही बनाएगा हरियाणा। पहले भी बना था, अब दोबारा आप सबसे पीछे चले आ गया खट्टर के राज में, कुछ भी नहीं किया।
खट अब तो नायब सैनी जी मुख्यमंत्री बन गए, वो कह रहे हैं
नायब सैनी, नायब सैनी को एक्सपीरियंस नहीं, कुछ बगैर एक्सपीरियंस के बना दिया उसको मुख्यमंत्री। उसको क्या एक्सपीरियंस था? एक ही बार एमएलए बनाया वो। बीजेपी में कितने बड़े नेता थे, वो कास्टिज्म करके बना दिया उसको। उसको पता ही कुछ नहीं है, वही लुटिया डबोएगा बीजेपी। नायब सिंह सैनी है, वो खुद भी हारेगा,
कास्टिज्म का बड़ा मुद्दा है। नायब सैनी जी खुद हारेंगे, मुख्यमंत्री हैं,
खुद हारेंगे। हाँ, खुद उसको सीट ही नहीं मिली, बड़ी मुश्किल से वो कहाँ गया है, करनाल सीट भी छोड़ गया वो।
उनको भी सीट मिलने में दिक्कत हो रही थी।
कल मत लौटा, आधा एक घंटा वेट करनी पड़ी, एक भी आदमी नहीं था टेंट में। कल मतलब कल मत लौटा है, पचास मिनट आठ की दुकान में बैठा, एक भी आदमी नहीं था।
लेकिन आप बुजुर्ग हैं, आपके लिए MODI जी आयुष्मान कार्ड चलवाएं, अगर आपका तबीयत खराब हो जा रहा है तो पाँच लाख तक आपका मुफ्त इलाज होगा।
हम बीमार होते ही नहीं हमें।
आप बीमार होते नहीं हैं।
ना ना एक आ, हमने कार कार वो काम चल जाएगा। बेरोजगारी भी है और काम है, किसानों के भाव हैं और मान सम्मान है अपना, हमें नहीं चाहिए इतनी।
CONGRESS की वो थी।
इसकी बात तो नहीं आएंगे MODI की।
क्या लग रहा है कि CONGRESS की सरकार बन रही तो एमएसपी मिलेगा?
एमएसपी हाँ पक्का मिलेगा।
पक्का हंड्रेड परसेंट।
पक्का मिलेगा, विश्वास है।
हाँ, हंड्रेड परसेंट मिलेगा इन्हें। हाँ, विश्वास।
लेकिन MODI जी तो तमाम काम किए, तो MODI जी से आप नाराज क्यों हैं?
हम हमारा MODI पर कोई विश्वास नहीं है। एंटी मतलब जाति पाति का विरोधी है, धर्म का विरोधी है, धर्म के खिलाफ जातियां में बांट दिया, देश का भी गठन हो जाएगा।
अरे सारा सौदा तो बेच के गिर दिया MODI ने यार।
ये आ गया था
कहाँ से धर्म का विरोधी है? राम मंदिर बनवा दिए, धर्म का विरोधी है।
राम मंदिर हमारे को खाने को देगा राम मंदिर क्या ले क्या ले?
तब काहे कह रहे हैं कि धर्म का विरोधी है?
हाँ, सारे का लग रहा है बुलडोजर चला कर लग रहा है गरीबों के मकान डालने।
सारा दिन झूठ बोलता है,
बुलडोजर पर ब्रेक ब्रेक लग गया, सुप्रीम कोर्ट ब्रेक लगा दी।
कोई नहीं ऐसे ये ब्रेक नहीं मानते, सुप्रीम कोर्ट को भी नहीं मानते ये।
सुप्रीम कोर्ट ना लाओ तो सारे देश में डुबाओ।
कास्टिज्म की बात करता है MODI.
सुप्रीम कोर्ट अगर उस पर रोक ना लांदी तो फिर सारे देश में डुबा देंदा।
जो क्रिमिनल होंगे, जो गलत काम करेंगे तो उनके घरों पर बुलडोजर नहीं चलना चाहिए।
अरे गलत काम ये विपक्ष वाले करे सारे, इनमें कोई गलत काम नहीं करे।
नहीं, आप लोग नहीं चाहते थे कि तत्काल न्याय मिले,
न्याय तो न्याय थोड़ा करते हैं ये, ये तो
कोर्ट इसलिए है
ये नहीं तो
दार, ये जात पात का वो जहर बो रहे हैं।
न्याय नहीं करते हैं।
न्याय कुछ नहीं इनके पास।
कहाँ जात पात करते हैं?
KEJRIWAL को जेल में दोबारा डाल दिया था, वो न्याय था।
सीबीआई लेगी उसको फिर उठा गए, जमानत दे रही कोर्ट में।
ना इन में चला जा तो सोने का। तो इन तब इनके पास इनकी पार्टी में लड़ जा तो दूध धोया उसमें कोई हो नहीं। नवीन जिंदल को क्यों तोड़ा? उसके घर सी सीबीआई बिठा कर तोड़ा। अगर मैं मारे मदान दो ठीक है।
इस देश में पचपन साल CONGRESS राज की है, सबसे ज्यादा जात पात उसने फैलाई है।
ये जो कुछ है ना ये CONGRESS की देन है।
अरे सुई से लेकर जहाज तक CONGRESS ने चलाए हैं।
ये गामा में महल बन रहे हैं ना उन्हीं के हैं।
था क्या यार, जब देश आजाद हुआ कुछ भी नहीं था,
क्या था?
देश आजाद हुआ तो कुछ भी नहीं था।
कुछ भी नहीं था।
गोडा गोडा रेत था यहाँ।
था के यार छड़े बांध कर तो गेहूं गाया करते।
ये कोठी
सुई से लेकर जहाज तक CONGRESS ने बनाए थे।
बढ़िया से बढ़िया,
इन्हें तो बेचे है सब सौदा।
इन्हें तो खाए गए हैं,
सारे विदेशों में बालक पहुंचा दिए, क्यों पहुंच गया नौकरी कौन?
बेरोजगार है।
बेरोजगारी में तो गए हैं सब, किले बेच बेच लाए थे जान
अब आजा
दो करोड़ प्रत्येक वर्ष MODI जी रोजगार दे रहे हैं।
हाँ दे रहे हैं।
हाँ, और MODI नहीं देता एक हजार भी।
दो दस करोड़ दस करोड़ हटान लाग रहा।
हाँ।
कदे पेपर लीक, कदे इनके पेपर लीक, कदे आज तक पहले पेपर लीक सुने थे। ये सारे पेपर लीक बालकों की उम्र लाग रही लेकिन उनके पेपर लीक हो जाए हैं।
आजा तने भी सुनवाऊंगे नेता
अगर
पेपर लीक एक मुद्दा है।
मुद, सारे सौदा मुद्दा है।
बहाना हो तो एक
आप अपने आदमी लगाने के
वो तो
नौकरी ना देने का बहाना है।
लिए ही हैं, वो सब है अपने अपने आदमी को लगाने के वो कर रहे हैं, सब कुछ नहीं है। बीजेपी ने तो सत्यानाश कर दिया देश का।
जुमला देख रखना पब्लिक को।
कहाँ देश का सत्यानाश कर दिया?
अरे ये अग्निवीर
आप लोग ऐसे CONGRESS के सपोर्टर हैं तो कह रहे हैं।
नहीं, अग्निवीर योजना क्या है ये?
क्या है यू?
अग्निवीर योजना इसलिए लाई गई है ताकि युवाओं की शैक्षिक मानसिक रूप से मजबूत किया जाए।
ये हाँ हाँ मानसिक, फिर उनका और, और,
हाँ क्या चार साल में तो बेरा भी नहीं
नहीं इतनी बढ़िया तो उनको आरक्षण क्यों दे रहा है?
बाद में रोटी कौन देगा उनको?
पड़ता। क्या
चार साल के बाद कौन खाना देगा उसको?
जब उनको शारीरिक, आर्थिक और मानसिक रूप से मजबूत कर देगी सरकार तो बाद में खुद रोटी कमा लेंगे।
हाँ बहुत बढ़िया सरकार आप है मजबूत, आप मजबूत नहीं हुआ।
नहीं करते वो तो। ये ब्रजभूषण जैसे गुंडे गुंडे पाल रखे हैं, ब्रजभूषण जैसे गुंडे तो पाल रखे उनने, सारी लड़कियों के ऊपर ने पैर रख गए। विनेश फोगाट जैसे इनके ऊपर क्या बुरा हाल किया था JANTAR MANTAR पे।
लोग तो कह रहे हैं कि विनोद,
अच्छा तेरह महीने क-, किसान बैठे रहे, साढ़े सात सौ किसान मर गए।
किसान बैठे आठ सात नहीं मर गया, के दे दिया उनसे।
एमएसपी का मैं, माफी, मैं एमएसपी लागू करूँगा, की क्यों नहीं?
अर्जुन से केस में नहीं वापिस ले लिया आज नहीं दो।
लेकिन लोग कह रहे हैं कि विनोद विनेश फोगाट जो अभी चुनाव लड़ रहे हैं जुलाना से, वो एक साजिश का हिस्सा था।
हाँ
साजिश का नहीं, साजिश थोड़ा थी, वो तो बेचारी मजबूरी से आई है छोड़ के। वो तो वहाँ भी इसका, उसमें पेरिस में भी उसको हरवा दिया जाने के। यदि सरकार मजबूत होती ना, उसको गोल्ड मेडल मिलना था।
सरकार कमजोर सरकार है।
तो पेरिस में जिस तरह से उन्होंने सेमीफाइनल में जाकर और वजन के चलते जब वो बाहर हो गए, डिस्क्वालीफाइड हो गए,
वो तो सारा ये भी ब्रजभूषण की वो थी, वो जो रेसलिंग का प्रधान था ना, वो ब्रजभूषण का आदमी था, सारे कोच वगैरह उसी के थे, उसी के कारण होया सारा काम ये।
उसी के कारण हुआ है।
हाँ, उसी के कारण है।
चलिए, तो ये नाराजगी है ये किसानों में, जिस तरह से आप लोगों ने देखा कि लोग साफ-साफ कह रहे हैं कि बेरोजगारी मुद्दा है, जो अग्निवीर योजना है वो मुद्दा है, और जो विनेश फोगाट जो महिला पहलवान थी, देश की बेटी थी, वो एक मुद्दा है। और भी मुद्दा एमएसपी भी है।
एमएसपी भी मुद्दा है,
और ये लोग साफ-साफ कह रहे हैं कि CONGRESS की अगर सरकार बनती है तो एमएसपी लागू की जाएगी। और एक ताऊ है, मैं इनसे जानने की कोशिश करूंगा, क्या लग रहा है कि इस बार जो देखा जाए हरियाणा में जो चुनाव है वो काफी कांटे की नजर आ रही है, क्या लग रहा है?
कांटे की तो टक्कर है ही नहीं। कांटे की टक्कर है कहाँ, किस चीज़ में है कांटे की टक्कर?
लोग कह रहे हैं कि इस बार भी आ, सरकार बनेगी बीजेपी के, क्योंकि हिंदुत्व के एजेंडे को लेकर चलती है।
क्या AMERICA से बनाएंगे ये सरकार कि यहाँ से बनाएंगे? बनेगी तो यहाँ से ही। जब हम सरकारें नहीं बनाएंगे कहाँ से बनाएंगे ये सरकार?
लोगों के मत जहां जाएंगे वहां से सरकारें बनेंगी।
मत कहाँ से लाएंगे ये?
जब इनके विधायक असेंबली में चुनकर जाएंगे वहां से सरकार बनेगी, जिस तरह से 10 साल से सरकार चल रही है।
जो जिंदल था, कितने करोड़ा का घोटाला था इस पे, उसमें जाते को घोटाला खत्म हो गया। ये वो घोटाले बाज नहीं रहा है। ब्रजभूषण क्या जो बलात्कारी नहीं रहा, अब बलात्कारी खत्म हो गया उसका।
अब भी बकवास करता है वो,
अब भी बकवास करता हो, करता कि नहीं करता?
तो ये एक मुद्दा है।
एमएसपी कहाँ दी, कितनी दी? एक किले में कितनी क्विंटल सरसम होती है? खरीदती, खरीदती कितनी है सरकार? छः क्विंटल सरकार खरीदती है उसको, और बाकी के एक पचास किलो ज़्यादा हो जाओ उसको किसान वापस लेके आता है। क्यों लेके आता है?
लेकिन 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 अभी आपने देखा होगा जिस तरह से हरियाणा का मैंने मुख्य पेज पर पढ़ा, दैनिक जागरण में था कि जब से बीजेपी की सरकार बनी है 24 फसलों की खरीदारी सरकार करती है। जब बीजेपी की सरकार थी तो 4 फसलों की खरीदारी होती थी।
कहाँ करती है? कौन कहता चार फसलों की होती थी?
अभी आज की रिपोर्ट है, आज की ही रिपोर्ट है,
किसने कहा है? कौन कहता है? मैं एक किले में कितनी सरसों होती है सरकार को पता है कितनी होती है? गन्ना कितना होता है एक किले में यह पता है सरकार को कितना होता है? कितना वो लिखती है उसमें मिल में, शुगर मिल में डेढ़ सौ क्विंटल गन्ना लिखती है एक किले का, और उसमें निकलता है चार सौ, साढ़े चार सौ, पाँच सौ क्विंटल तक गन्ना निकलता। अगर ये ना हो तो कहाँ से गिरेगा किसान? क्या करेगा किसान उसका?
सही डाटा उपलब्ध नहीं करा पाते हैं किसान आकाएं सरकार में जो बैठे लोग।
हाँ, जान के नहीं करते, जान के कागजों में कार्रवाई करते हैं, वो कुछ नहीं है।
जान के नहीं करते।
आज आज मंडी में अभी चला जा तो जो अभी प्यार आएगी उसकी दे, देख लिए कितनी का एमएसपी मिलेगी, कौन सरकार खरीदेगी।
जानकर ये किया जाता है। चलिए, तो तमाम मुद्दे हैं। ये लोग कह रहे हैं कि अगर देखा जाए तो एक जो कट्ठा होता है उसमें कितना कुंटल जो उत्पादन है वो होता है, उसके हिसाब से जो सरकार है वो आंकड़े लगाने में हमेशा फेल साबित हो रही है। और एक ताऊ बाहर बैठे हैं, मैं इनसे जानने की कोशिश करूंगा, क्या कहेंगे ताऊ, सरकार किसकी?
CONGRESS की सरकार अच्छी है।
CONGRESS की सरकार है। चलिए, तो यहाँ पे और लोग हैं, मैं इनसे जानने की क-, क्या करते हैं आप?
मजदूरी करते हैं
मजदूरी करते हैं। मजदूरी में कौन सा काम करते हैं?
और चटाई पे काम करते हैं।
चटाई पर काम करते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
क्या लग रहा है चुनाव है इस बार, सरकार किसकी बन रही है?
CONGRESS की।
CONGRESS की सरकार बन रही है।
जी।
किसको वोट करेंगे आप लोग ये पानीपत ग्रामीण विधानसभा में?
हाँ, CONGRESS को वोट देंगे।
कौन प्रत्याशी
अब ये हमें नहीं मालूम है सर, हम तो अब कल आए हैं यहाँ।
काम करते हैं?
हाँ, काम करते हैं।
राजनीतिक चीजें नहीं आपको पता है।
हाँ हाँ।
कितना सैलरी मिल जाती है आपको?
हमें हमें मिल जाती है बारह हज़ार।
बारह हजार।
हाँ।
चल जाता है काम का?
नहीं चल पाता है, क्या करें बताओ।
चलिए, एक भाई साहब थे, इनको पता नहीं है राजनीतिक चीज़ें क्योंकि ये मजदूर हैं और अपने काम में व्यस्त रहते हैं। बारह हज़ार इनकी सैलरी है, काम नहीं चल पाता है। और भी लोग हैं, मैं पाँच मिनट जानने की कोशिश करूंगा कि चीज़ें क्या चल रही हैं, क्या नहीं चल रही हैं। इस बार सरकार जो है वो कौन बनाएगी पार्टी, क्योंकि जो, अ, विधानसभा चुनाव है हरियाणा में उसको लेकर पूरे देश में चर्चा का माहौल बना हुआ है। क्योंकि हरियाणा में आए दिन जो किसान थे हरियाणा के, वो दिल्ली में करीब दो साल तक बैठे रहे एमएसपी को लेकर, वो भी एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है इस समय हरियाणा चुनाव में। एक किसान जी हैं, मैं इनसे जानूंगा क्या लग रहा है इस बार हरियाणा में किसकी सरकार बन रही है?
CONGRESS की आओगी, CONGRESS आओगी इसमें शक हाँ
CONGRESS आ गई, सबके जुबा पे ये CONGRESS CONGRESS CONGRESS
बस आवेगी या
आओगी नहीं आएगी, आओगी नहीं आएगी।
आएगी।
हाँ आएगी।
लेकिन लोग तो कह रहे हैं बीजेपी बना रही है सरकार।
और बीजेपी ने कराया कुछ नहीं, आओ थे क्या करने।
लेकिन ऐसे भी लोकसभा चुनाव में लोग कह रहे थे कि बीजेपी भी जा रही है, जा रही है, सरकार बन गई MODI जी की,
अरे जा रही ये जब तो जाएगी सहज सहज एकदम थोड़ा जा ऐसा ऐसा जाएगी।
आहिस्ता आहिस्ता जाएगी,
अब वहाँ गई थोड़ा पीछे रह गया और साथ मिल गया, ये कटीटा देंगे इन उठा के।
लेकिन सरकार तो बना ली है MODI जी।
अरे सरकार तो बीजेपी इसकी CONGRESS की आएगी।
लेकिन लोग तो कह रहे हैं बीजेपी तीसरी बार सरकार बना रही है, जिस तरह से केंद्र में तीसरी बार बनाई है।
बनाना नु पूछ पंद्रह लाख कहाँ गई।
वो पंद्रह लाख कहाँ गए वो?
कौन सा पंद्रह लाख?
वो पंद्रह लाख दे था गरीबा में कहाँ गए?
दो करोड़ नौकरी लाओ।
यू गरीब का बालक है देख, लूंज है, इसने पूछ के देख।
आपके लिए आयुष्मान कार्ड तो बनवाए ना MODI जी।
सारे काम कर रखे हैं,
इसका आयुष्मान कार्ड भी नहीं बन रहा।
कुछ भी नहीं बना रखे, कुछ नहीं।
कुछ नहीं बना रखे हैं आपके।
हाँ, इसका भी नहीं बना रखे यू फिर यू लूंज है कतई लूंज, इसका भी नहीं बना रखे।
डबल इंजन की सरकार है, आप लोग ऊपर लेकर
अरे डबल इंजन ने छोड़ दूँ तो तीन इंजन जोड़ ले जब भी कुछ नहीं, कुछ नहीं।
कुछ नहीं। चलिए, एक दादाजी थे, कह रहे हैं कि डबल नहीं ट्रिपल इंजन हो जाए। एक और हैं, क्या कहेंगे सरकार को लेकर?
भाई सरकार उड़ा गया होगी। बीजेपी ने कोई महकमा ऐसा नहीं छोड़ा जिसका पाछा ना पिटे हो। पहलवान पीट दिए, सरपंच पीट दिए, आंगनबाड़ी पीट दी, पीटीआई पीट दिए, कोई एक महकमा गिनवा दो जो ना पिटा हो। हम वोट देंगे उसको पिटे हुए ना। हाँ मेरे को हमारे पिटेंगे, हम ही वोट देंगे।
कहाँ आप लोग पीट रहे हैं?
सारे किसान पीट के भगा दिए जीटी रोड पे, दो तीन साल हो गए।
वो किसान थे, वो तो खालिस्तानी थे।
हाँ किसान थे, फिर पता चल जाएगा ना खालिस्तानी थे किसान थे, अभी पता चल जाएगा उन्हें।
उन खालिस्तानी
पाँच आठ तारीख को पता चल जाएगा।
क्या कहेंगे, वो तो खालिस्तानी बैठे थे, असली किसान तो खेतों में है।
हाँ, जब वो खालिस्तानी बैठे थे ना, उनने तो MODI झुकाया खालिस्तानियों ने।
अरे कंगना रनौत खालिस्तानी है, वो है बदमाश है, वो बक- बकवास करी भी नहीं गए तो चले हो तुम है।
असली किसान खेतों में है और वो कह रहे हैं भारतीय जनता की पार्टी की सरकार बन रही है।
जाकर खेत अब देख ये कोई
वो बना दिए, बना दिए बात।
हम खेत में
आप नहीं मानते कि जो बैठे थे वो खालिस्तानी थे?
खालिस्तानी को किसान थे, तेरह महीने तक मैं खुद है ना बैठा था, तेरह महीने
वो विदेशी एजेंट थे। किसान इतने दिन तक अपने खेत को छोड़कर नहीं जाते हैं।
अरे मैं मैं खुद बैठा था, तेरह महीने तक मैं बैठा था, मैं खुद ही बैठा था। तूने खालिस्तानी
झगड़ा तो तेरा बतावा जो है, झगड़ा हरियाणा का सिर्फ एक ही है कि सरकार बदलनी है, या सरकार फेल हो रही है।
या सरकार नकमी है।
हरियाणा के अंदर इसने कुछ नहीं करया,
सरकार आखिर बदलनी तो क्यों बदलनी है?
विकास ही नहीं हो रहा, विकास हो ही नहीं रहा, कुछ भी नहीं हो रहा।
क्या विकास होना चाहिए?
अरे विकास नहीं बता, पंद्रह लाख वाले कौन सी चीज है जो इतना बताओ कामयाब करी है MODI की न किसके हाथ में क्या दे रखा है?
जो सरकार निकम्मे है वो सरकार बदलनी है।
एमएलए के, मिनिस्टर के, एमपी के, किसी की चलने दिया हरियाणा के अंदर?
विश्व में डंका बज रहा है, क्या ये आप लोग नहीं चाहते हैं?
अरे झूठ है, पंद्रह लाख दे दे फिर, पंद्रह लाख आए, झूठ बोलने वाली जुमले, बिल्कुल झूठी सरकार है, कोई फायदा नहीं सरकार का।
जुमले
जुमले
अगर हरियाणा, अगर हरियाणा मेरी आवाज को सुन रहा ना, सरकार बदलेंगे, गारंटी समेत कहता हूं मैं, गारंटी समेत कहा, हरियाणा का जो होगा ना, सरकार को ब- बदलेगा जरूर, पक्की गारंटी समेत कहता हूं मैं,
जुमले।
बदलेगी सरकार।
बिल्कुल सरकार बदलेगी यार।
चलिए, यहाँ पे काफी
पचासी सीट आऊंगी भाई, एक बात और कह दी है, पचासी सीट आऊंगी CONGRESS की, पचासी सीट।
नब्बे में पचासी।
पूरी पचासी।
और बीजेपी सरकार बनाएगी पचासी सीट से,
पचासी सीट आऊंगी CONGRESS की।
CONGRESS की।
हाँ CONGRESS की, बीजेपी की नहीं आंधी। पांच भी निर्दलीय आओगे, पांच भी आए तो निर्दलीय आओगे।
चलिए
इस हरियाणा के अंदर हुड्डा से बगैर, हुड्डा के बगैर कोई इतना बताऊं विकास करने वाला कोई है नहीं, ये बात गारंटी समेत मैं कहता हूँ।
चलिए ठीक है। तो यहाँ पे तमाम ताऊ लोग बैठे हुए थे, मैं रास्ते में जाते जाते उनसे बात किया और एक तरफा लोग बोल रहे हैं कि इस बार हरियाणा में CONGRESS सरकार बना रही है, क्योंकि 10 सालों में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार हो रही वो जुमलेबाज साबित हुई है। वो एक भी स्वस्थ शिक्षा रोजगार को लेकर उसके धरातल पे एक भी काम देखने को नहीं मिल रहा है। आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट में जरूर बताइए। शुक्रिया।